जीन में एक महापंचायत हुई आपको मालूम है उस महापंचायत में एक महाफैसला भी लिया गया और उसके बाद एक बयान सामने आया बयान सामने आया हरयाना के पूरमंतरी और बीजेपिंग इनिता अभी धनकड का मेरे पीछे आप देख सकते हैं वो प्रेस वारता कर रह उनसे जब सवाल किया गया कि क्या ये फैसला देरी से आए तो उन्होंने कहा कि अगर ये फैसला चुनाओं से पहले आ जाता तो शायद ओपी धनकड यानि कि वो और साथ ही कैप्टेन अभिमन्यू दोनों ही हारते नहीं या फिर यूं कहें कि विधान सभा की डेली तक जा प मामला समाजिक तोर पर सुलझा लिया गया क्याप्टन परिवार की और से सभी आरोफियों को माफ्स कर दिया गया इसके बाद अलग-अलग तरहां की प्रतिक्रियाँ आने का सिलसिला जोरों पर खे अब इसका वायद में हरियाना के पूर मंत्री और विजेपी के उसे लगा कि उपिधंकड की हार का दर्द उनके जहन से जुबान पर आ गया खें। उपिधंकड की और से कैप्टन अभिवन्यू और जार समुदाय को वधाई तो दी गई। साथी ऐसी बड़ी बाद भी कही गई जिससे असल में लगा कि उपिधंकड को इस बात का अंदाजा आख थे कि जार समुदाय उनसे जुनाव से पहली नाराथ था। उपिधंकड की ओर से स्विकार की आगया कि ये समझोता या तो घटना की कुछ दिन बाद होता या फिर चुनाव से पहले हो जाता तो कैप्टन अभिवन्यू और अम्रिकाश खंखट विधान सभाम एको पे इसके लाव महम से बल्राज कुंडू की और से मनीश ग्रोवर पर जात आंदोलन से जुड़े जो आरोप लगाय चारके हैं उसको लेकर भी ओपिधंकड की और से कहा गया अब आरोप लगा जाता सोनी बात नहीं होती अगर कुछ कुंडो साब ने करना था तो उस समय कर देठोग के इस समय वो सरकार में थे वो कुंडो साब भी पजला प्रसद के चेर्मेन वहीं थे तो घटना एगर उस समय की है तो उस समय उठाना बनता था यह ऐसी इस तरह से जब कोई आदमी ना पद्ध पे रहे तब उसके बारे में अभी जो कुंडो साब ने कुछ उठाना है तो आज गल के मुद्धे उठा है कुल्विलाकर क्याप्टन आवास पर आगजेनी के मामले के समझोते के बाद जात आंदोलन मामला फिर से सुर्खियों में है मामला समाजी कोने के साथ साथ राजनितिक भी है चुंकि विधानसभा चुनाओ में हरियाना मिजेपी के बड़े जाट नेता हारे जहां नार्लों से क्याप्टन को हार का सामना करना पड़ा ओपी धन्कड और सुभाष बराला भी अपनी सीट बचाने में नाकाब रहे अब ऐसे में ओपी धन्कड का ये कहना कि चुनाओ से पहली अगर समझोता हो जाता तो आज विधानसभा में होते ये साफ विशारा करता है कि धन्कड को इस बात की भनक है कि समुझाए उनसे नारास्ता ऐसे में समझोते से पार्टी और विजेपी के जाट निकाओं के लिए समाज और हर्याना में क्या राजनितिक और सामाजिक सन्देश जाता है ये देखने बाली बात होगी खबर अभी तक के लिए जाजर से फ्रदीत धन्कड की रिपोर्ट अब बड़ा सवाल ये है कि आखरकार ओमरिकार धन्कड के इस बयान के माइने क्या है समझने के लिए मेरे साथ कलसर्टिंग एडिटर खबर अभी तक धरपाल धन्कड जी जूड़ चुके हैं उनसे अब बात चित हम करेंगे धन्कड जी सबसे पहला बड़ा सवाल दश्वों के मन में भी ये होगा कि आखरकार ये जो बयान दिया गया है क्या इसमें वाके में ऐसा है कि ये महा पंचाइट का महा फैसला चुनाव से पहले आ जाता तो क्या धन्कड जी जाते कैप्टन अभीमन्यू जी जाते क्या व नाराजगी नहीं थी बलकि पूरी भारतिये जनता पार्टी को लेकर एक नाराजगी दिखाई दे रही थी क्योंकि जात अंदोलन के बाद से लगातार जातों को जो है वो जात समुदाय जो है वो नाराज चल रहा था तो ऐसी इस्तितिति में उनकी नाराजगी कुछ कम हो थी निश्चित रूप से इस फैसले का थोड़ा बहुत आसर जरूर पढ़ता और जिसका थोड़ा थोड़ा ही सही बादपा को फायदा मिलता का कैप्टन अवी मन्यू को मिलता और धनकड को मिलता अब ये तो नहीं कहा जा सकता निश्चित तोर पर कि ये जीत करके विधा निती ना होती तो इन नेताओं को सिर्फ फायदा होता जादा जो अपे धनकड हो गए कैप्टन अविबनी हो गए और जाट वोटर उनके साथ एक तरफा आ जाते तो शायद ये जीत भी जाते विधानसभा पहुंच जाते यह उपे धनकड का भी कहना है देखिए वो तो 2019 के लोग सबाचुनाओं में बेसक्त मरेंद्र मोधी को बाहरी भाहुमत से दिताया लेकिन जो 2019 का पिधानसभा चुनाओं है उसमें जाट समुदाय ने निश्चित रूप से भारतिये जनकापार्टी की सरकार्ट जी जाट समुदाय की जो लोग है उनकी नाराजगी थी लग व्यान से और संखेत दे रहें रही हो구요 जाहिर सी बाट है कि एक बड़ी संख्या में जो है मंतरीों निश्चित पर्द होता पहले हो गया होता तो थोड़ी बहुत कम होती है यह इस महा पंचायत के महा फैसले का प्रभाव चुनाब पर बिल्कुल होता यह पॉलिटिकल एक्सपर्ट के तोर पर अगर मैं आप पर अपने यह अपनी राय रखी और कहा कि किस तरह से ओपी धंकड का जो बैन है उसके माइने कि क्या हो सकते हैं यह धर्णपाल धंकड जी ने बताए जो की खब्रव तक के कलसर्टिक एडिटर है उन्होंने साफ किया कि कुछ असर हो सकता था लेकिन जादा नहीं कुछ भी नहीं कहा जा सकता यह जनता है इस जनता को मालूम है और उन्होंने अपना फैसलर दे भी दिया